हेलो फ्रेंट आज हम लोग देखेंगे केमेस्टरी का मोडल सेट कोशन पेपर दोस्तो इस मोडल सेट में काफी इंपोर्टेंट कोशन है तो आप वीडियो को जुरूर लाज तक देखिएगा और यह आप हमारे चैनल पर नए हैं दोस्तो तो प्लीज चैनल को कर दिजे बेल आइकोन को भी दवा दिजे ताकि आपको जह इसी तरह का वीडियो असानी से मिल ठीक है तो चलिए देखते हैं आज का कोशन कोशन नमर वन से दोस्तों यहां पर कोशन नमर वन कर रहे कि कौन सी सांद्रता इकाइद ताप से सोतनतर होती है यानि तंप्रेच यही तरह बन है और उतलता हिस सभी मिल ठीक है अभर कोशन देखते हैं विदूत अफड़न में ऑक्सीकर एवा अपचेन करम से होता है तो ऑक्सिकरन दोस्तो एनोड पर होता है और अप्चयन जो है कैठोड पर होता है आनि ऑक्सिजन इलक्टोलैसिस में ऑक्सिडेशन जो होता है एनोड पर होता है और रिडक्शन जो होता है वो कैठोड पर होता है तो दो का जो है सही आंसर हो जागा यहाँ पर यह एनोड वो cathode अगला question है कि crystal होते हैं तो crystal दोस्तों शान परकार के होता है तो यहाँ पर जो है सही answer हो जागा C, साथ परकार के अगला question है कि copper niskursan की परगलन क्रिया में निर्मित धातुमल का रसानिक संघठन होता है दोस्तों copper जब उस आयसक से हम कौपर को निकालते हैं तो उस समय जो विविंतर का रियक्षन होता है उस कौपर को निरकालने में तो उसमें जो है उस अएक्ष में धातुमल पाया जाता है यहां कि निरकर्शन के परगलन परकिरिया में यहां परकिरिया का नाम भी दे दिया है परकिरिया में तो वो जो धा तो यहां पर चार का सही आंसर हो जाएगा अगला कोशन है कि निम लिखित में किसका बंधन कुन सबसे अधिक होता है इन सभी में दोस्तों बी-अफ-3 जो है ट्रेगोनल प्रेनर रेस्टेक्चर दिखाता है 120 डिगरी जो है यह एंगल बनाता है तो इसमें जो है सबसे ज्यादा बंधन कुन सबसे ज्यादा बी-फ-3 का होता है पांच का तो सही आंसर हो जागा C, B, बी-फ-3 अगला कोशन है हिलियम का सुत्र है तो हिलियम एक परकार क गैस अक्रिय गैस है लितोस्टों यह फेरी मुक्त वहसिटा है नेशर में अक्रिय होता है और इसका सुत्र होता है HE तो 6 का जो है सही आंसर हो जागा A HE अगला question है कि nitrogen और oxygen है तो nitrogen और oxygen अधातू है दोस्तो और ये gas भी है तो 7 का जो है सही आंसर हो जागा B अधातू अगला question है कि संक्रमन तत्वो को और किस नाम से जाना जाता है तो group D block element को D block को दोस्तों जो है संक्रमन तत्व कहते हैं तो 8 का जो है सही आंसर हो जागा यहाँ पर C D block तत्व अगला question देखते हैं CS3 CWOH का IOPSE नाम है इसका common नाम है दोस्तो Acetic Acid और इसका IOPSE नाम बताना है देखिए यहाँ पर 2 carbon है तो 2 carbon के लिए हम इथेन का तो इसका नाम लिखने के लिए हम OIC Acid का यूज करते हैं तो इथे Noic हो जाएगा तो C3 CWOH का IOPSE नाम हो जागा इथे Noic Acid तो 9 का जो है सही आंसर हो जागा यहाँ पर B इथे Noic Acid अगला question देखते हैं कि पेट में अत्याधिक अमल को बनने से रोका जा सकता है तो अमल को रोकने के लिए दोस्तो हम लोग परियोग करते हैं पत्याम पत्ती अमल एंविए anti-acid एसीड को रोकने के लिए एंटा-एसीड का यूज करते हैं तो 10 का सही आंसर हो जागा यहाँ पर पत्ती अमल ठीक है है चलिए अगला कोशन देखते हैं है कि निम में से विलियन के लिए कौन अनुसंख्य गुन है यहां पर अनुसंख्य गुन Velvet अनुसं जालए यानु पर अनुसंसंख्य गुन हुए कोलीगेटी परबाश्रन दाव यानि परकाल का कौलिगेटी प्रूपर्टी है तो बारय का जो है सही अंसर हो जगा यहां पर D प्रासरन दाव यानि ओसमोर्टिक प्रेसर अगला कौस्ण है कि टिंडल प्रभाव प्रदरस्षित होता है कि टिंडल प्रभाव दोस्तों कोलाईडी सॉलूशन के दुरा दिखाया जाता है क्या जाता है तो यहां पर सही आंसर हो जागा सी क्लाडी Memorial को कि अगला कोशन है किनिम लिखित में कौण दुट्यथ सेल है तो दुट्य सेल क्लों होता है दूस्तों जो प्हले लेक्ट्रिक इनर्झी में कन्वर्ट करता है और फिर chemical energy से जो है electric energy produce करता है उत्पन करता है तो वो दुत्यक cell होता है तो यहां पर दुत्यक cell जो होगा लेड इस्टोरेज बैटरी तो 14 का जो है सही answer हो जागा यहां पर B, लेड इस्टोरेज बैटरी अगला question देखते हैं कि पर्थम कोटी की अभिकरिया के लिए वेग इस्टरांग की इकाई होती है तो यहां पर पर्थम कोटी के लिए जो है वेग इस्टरांग rate constant की इकाई होगी per second per time तो 15 का जो है सही answer होगा A per time दोस्तों आप इनको निकालने के लिए फर्मूला भी देख सकते हैं जैसे कि M जो है यहां पर होगा minus N प्लस 1 ठीक है और यहां पर T पर minus M जो है दोस्तों मॉल अड़ता को दिखाता है यहनि मॉल पर लिटर को और first order reaction के लिए अगर N कमान 1 देंगे पर्थम कोटी के लिए तो यह हो जागा 0 एक और के वल यहां पर बजागा party अगर second order के लिए पुछेगा तो N के वहलोगर हम दो लिख देंगे तो आप इस तरह से जो है इसका unit असानी से निकाल सकते हैं तो पर्थम कोटी के लिए जो होगा रेट कॉंस्टेंट कमान जो होगा वेग स्थान की काई जो होगा यहां पर पर टैम होगा 15 का ए अगला कोशन देखते हैं कि निमलीखीत में कौन कोलाइडी घोल नहीं है तो कोलाइडी घोल दोस्तों यहां पर जल जो है नहीं है एक true solution वास्तविक जो है solution है जल और जितना भी दिया है यह सारा कर सारा जो है गला कोशन देखते हैं कि अजयस्क में उपर्षित असुधी को गैंग करते हैं दोस्तों तो 17 का जहीं आंसर होगा यहां पर भी गैंग अगला कोशन देखते हैं कि निम मेंसे किसमे टिंडल परवाव तुछ को नहीं पाया जाता है तो टिंडल परभावव चीनी का गोल निकला जाता है दो उसको जहां और्सक बोलते हैं तो 19 का जई है सई हुआज़ जंचर होज़गा ए अगला कुष्ण देखते हैं कि नीम लिखीत में से कौन संक्रमन धातू का आयतन अनूग मखिए है तो यहां पर अनूचंबख किया जई है। जिंक आयन होGr tell तो 20 का जो है सही आंसर हो जागा डी अनुछ चुम्बक किये अगला कोशन है नीमन में किसका जो है कौन सा अमल पाया जाता है तो सिर्का में जो है दोस्तों एसिटिक एसिड इथेनोइक एसिड पाया जाता है जिसका फर्मूला होता है तो यहां पर 21 में जो है सही आंसर हो जागा बी यहां पर प्रसंक्रन कितना है जोस्तों तो यहां पर जो आरेन का हैड्रेटाइशन हो जाएगा संक्रन हो जाएगा यहां पर जो है आरेन का हैड्रेटाइशन हो जाएगा अगला कोशन देखते हैं गिरिग नार्ड अभी कर्मक तियार करने में गोहलक परियुक्त होता है तो गिरिग नार्ड रियेजेंट को तियार करने में कौन स कि अगला कोशन है कि सांद्र एस्टू एसो फोर से निर्जली करन के निमलिखित निर्जली करन का निमलिखित अलकोहल में कौन दू टू ब्यूटिन देता है तो यहां पर जो जब दोस्तों कंसेंट्रेटेड एस्टू एसो फोर का निर्जली करते हैं अलकोहल में तो टू ब अगला कोसन देखते हैं कि calcium format का सुक सरवन देता है तो calcium format का सुक सरवन जो देता है वह देता है फॉर्मल्डी हैड यहनि S-C-H-O तो 25 का जो है सही आंसर हो जागा A-C-H-O अगला कुशन है कि आईसो टॉनिक विलियन में आईसो टॉनिक विलियन में वे है जिनके बरावर होते हैं तो आईसो टॉनिक सोलुशन में दोस्तों परासरिक जो हता है वो सेम रहता है तो 26 का जो है सही आंसर होगा यहाँ पर A परासरिक अगला कुशन है कि C-H-I-3 में antiseptic क्रिया का कारण है तो C-H-I-3 दोस्तों एक परकार के antiseptic का यूद करते हैं जो microbial सुक्सम जिवान के ग्रोथ को रोकता है तो उसमें जो है iodine E-C-H-I-3 से जो है iodine मुक्त होता है जो microbial antiseptic property का काम करता है तो 37 का जो है सही आंसर होगा यहाँ पर भी iodine मुक्त होकर निकलना अगला कोशन है कि निमली खीत में कौन सा पर्थम पंक्ति का संक्रमन तो नहीं है first transition metal नहीं है इसमें से देखिए दोस्तों magnesium जो है second group में आता है और बांकि सभी जो है पर्थम पंक्ति का जो है संक्रमन तत है first transition element में सभी पाया जा है लेकिन magnesium है दोस्तों यह group 2 का element है तो यहाँ पर group 2 जो है sorry magnesium जो है संक्रमन तत नहीं है 28 का जो है सही आंसर हो जो है यहाँ पर C magnesium अगला question देखते हैं कि गुलकोज है तो गुलकोज है दोस्तों एक 100 sugar है ठीक है जिसका formula होता है C6, H12, O6 तो यहाँ पर 29 का गुलकोज का जो है सही आंसर हो जो है यहाँ पर D, 100 sugar अगला question देखते हैं कि परसिटामोल है तो परसिटामोल दोस्तों परती हारी है पीरा हारी है ठीक है तो 30 का जो है सही आंसर हो गए यहाँ पर यह पीरा हारी जोसका यूज हम दोस्तों बुखारियर के समय जो है इसका यूज करते हैं बुखार में एक परकार का पिराहरी है तो अगला कोशन देखते हैं एलकिन साइनोइडो के पूर्ण जल अप घटन में उत्पाद बनता है तो एलकिन साइनोइडो के पूर्ण जल अप घटन में जो उत्पाद बनता है वो होता है एमीन तो 31 का जो है सही आंसर हो देगा यहाँ पर एमीन अगला कोशन है कि प्रैमरी डिरी प्रैमरी सकेंडरी एंटरसरी और कोहल में अंतर यानि जात अंतर ग्यात करते हैं तो किसके दोरा दोस्तों यहाँ पर ऑक्सिकरन वीदी दोरा लुकास पर्टिजाविक विक्टर मेर इनमें से सभी तो यहाँ पर जो है दोस्तों सभी जो है इनमें से सभी इसका जो है सही अंसर होगा इस सभी के दोरा हम प्रैमरी और सकेंडरी और टरसरी अलकॉहल में जो है इसके बीच में अंतर को पता लगा सकते हैं अगला कोशन देखते हैं कि 3D सरेनी में अपवाद है तो 3D सरेनी में अपवाद है वो है क्रोमियम और कॉपर में है जो दोस्तों यह हाफ फिल और फुल फिल का जो है इसमें इसमें जो हाफ फिल नहीं रहाता इसका और्बेटल लेकिन यह जो है कि सीष्ध ब्लोक से जो है इस अठीट से जो है ए यज सबसेल से जो है दोस्तों अपने आपको अपने ऐसस्टेवल बनाने के लिए यह जो है इलेक्ट्रोन यह डी और वे टल में ले लेता है अगर इसका stable बनाने के लिए हाफ फिल जो हता है more stable होता है तो इससे जो है electron अपने में लेगा तो यह हो जाएगा 4S1 3D 5 तो इसलिए जो है यह अपवाद माना जाता है chromium और copper को तो 33 का जो है सही answer हो जागा यहाँ पर A chromium और copper अगला question देखते हैं कि मोहर लवन का सुत्र है तो मोहर लवन का सुत्र होता है दोस्तों FE SO4 NH4 का hall 2 SO4 into 7H2O 34 का जो है सही answer होजगा यहाँ पर C यह जो है more 11 and more salt का जो है formula है अगला question देखते हैं कि नीन में से दुरबलता लिगेंड कौन है तो दुरबलतम लिगेंड है दोस्तों इसमें chloride, fluoride यह जो है दुरबल यानि विक लिगेंड होता है तो 35 का जो है सही answer होगा यहाँ पर अगला question देखते हैं कि acid acid chloride से ketone बनाने के लिए परियुक्त अभिकर्मक होता है तो यहाँ पर acid से ketone बनाने के लिए दोस्तों कौन से reagent का यूज़ करते हैं तो यूज़ करते हैं डायमिट हैल कैडमियम का तो 36 का जो है सही answer होगा यहाँ पर c डायमिट हैल कैडमियम अगला question देखते हैं कि aniline evum acetyl dehyde परतिक्रिया कर बनाता है तो aniline evum acetyl dehyde को अगर reaction कराएंगे तो बनेगा six base skips base skips base तो 37 का जो है सही answer होगा d skips base अगला question है कि vitamin c परमुक्त शुरूत है तो vitamin c 200 citrus fruit में पायाता है खटे पलों में पायाता है तो इसका जो है सही answer होगा निम्बू तथा संत्रा अगला question है कि methyl amine को बनाया जा सकता है तो methyl amine को जो बनाते हैं किसके द्वारा दोस्तों होफ मैन ब्रोमड अभी किरिया के द्वारा तो methyl amine को बनाते हैं होफ मैन ब्रोमड के reaction के द्वारा तो यहां पर इसका सही answer होगा बी तो 49 का जो है सही answer होगा B अगला कोशन देखते हैं कि निमली खित में से कौन सा संगनक बहुलक नहीं है तो संगनक बहुलक वह जो हता है जिसमें दोस्तों अगर ग्रूप को और रियक्षन कराएंगे तो बाइप्रोडक्ट में वाटर या तो कोई गैस निकलता है तो संगनक बहुलक होता है लेकिन तो ग्रेसेलोल जो है दोस्टो ट्राहेड्रिक अलकोहल होता है आप इसका फर्मूला देख सकते हैं यह होता है इसका CH2OH यहाँ पर फिर CH2OH फिर CH2OH यानि तीन जो है हाइडरोक्सिक ग्रूप पाया जाता है तो एक जिसका जो है सही आंसर होगा यहाँ पर D. ट्राहेड्रिक अलकोहल अगला कोशन है कि किस रसानिक अविक्रिया के द्वारा वेग परवाहित होता है किसी रसानिक अविक्रिया का जो है वेग परवाहित होता है तो टमपरेचर से जो है दोस्तो रसानिक अविक्रिया का जो है वेग वेलोसिटी जो है परवाहित हो जा धन्यवाद